हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए E V S N C E R T से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके CTET एग्जाम में आजकल देखने के लिए मिलते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक आप ज़रूर देखें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। चलिए स्टार्ट करते हैं। कुछ जानवर रात में जागते हैं। यह जानवर हर चीज़ को कौन कौन से रंगों में देखते हैं? तो ये जानवर काली और सफ़ेद रंग में चीज़ों को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है, किसी अध्यापक के द्वारा यदि आलू, चावल, ब्रेड एवं शक्कर के एग्जाम्पल का सहारा लिया जाता है तो वह छात्रों को क्या पढ़ाना चाहते हैं? तो वह छात्रों को कार्बोहाइड्रेट यानी ग्लूकोज के बारे में पढ़ाना चाहते हैं। नेक्स्ट है आपका, यदि एक गिलास पानी में चुटकी भर नमक का घोल नमक घोल दिया जाए तो जल का स्तर कैसा रहेगा? तो जल का स्तर एक समान रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न है, नागालैंड के साथ सीमा साझा करने वाले राज्य कौन कौन से हैं? तो नागालैंड के साथ में जो राज्य सीमा साझा करते हैं वे है अरुणाचल प्रदेश, असम और मणिपुर। नेक्स्ट है, उत्तर भारत में बाढ़ की घटनाओं के बढ़ने के क्या क्या कारण हैं? अपवाह क्षेत्र में वन की कटाई में वृद्धि, ये उत्तर भारत में बाढ़ की घटनाओं का प्रमुख कारण माना जाता है। नेक्स्ट है, मानचित्र बनाने के विज्ञान को क्या कहा जाता है? तो मानचित्र बनाने के विज्ञान को हम कार्टोग्राफी के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है, पर्वतीय क्षेत्रों में सड़कों के अवरुद्ध होने का प्राकृतिक कारण क्या है? तो भूस्खलन इसका प्राकृतिक कारण माना जाता है। नेक्स्ट है आपका, वन आच्छादन के कम होने के क्या कारण हैं? तो बढ़ती हुई आबादी इसका प्रमुख कारण है। नेक्स्ट है, ओजोन जिन शक्तिशाली विकिरण को सोखकर जीवमंडल को सुरक्षा प्रदान करती है उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें हम अल्ट्रावायलेट यानी पराबैंगनी किरणें कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, वातावरण में क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी सी एफ सी उत्सर्जित पकड़ने पर प्रतिबंध लगाने संबंधी प्रथम प्रोटोकॉल कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था आपका मॉन्ट्रियल। मॉन्ट्रियल आपका कनाडा में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, उन वनों को क्या कहते हैं जो चक्रवातों के अवरोधकों का कार्य करते हैं? उन्हें हम मैंग्रोव वन कहते हैं। नेक्स्ट है, कांसा या कांस्य कौन सी दो धातुओं का मिश्रण है? तो ये है आपका तांबा और टिन। अगला है, भारत का सबसे प्राचीन राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो भारत का सबसे पुराना जो नेशनल पार्क है वो है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। ये आपका उत्तराखंड में स्थित है। इसकी स्थापना नाइनटीन सेवेंटी थ्री में हुई थी और इसका नया नाम रामगंगा नेशनल पार्क कर दिया गया है। अगला प्रश्न है, मधुबनी चित्रकला बिहार के कौन से जिले से फैली हुई है? तो बिहार की चित्रकला मधुबनी जिले से फैली हुई है। नेक्स्ट प्रश्न है, रात में खिलने वाले फूल होते हैं? तो रात में खिलने वाले फूल होते हैं सफ़ेद और सुगंधित।
नेक्स्ट है, केरल को क्या कहा जाता है? तो केरल को मसालों का राज्य या मसालों का बगीचा कहा जाता है। नेक्स्ट है, उस पौधे का नाम बताइए जो इंडोनेशिया और भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। तो नेपेंथिस सियानी, जिसे हम कीटाहारी पौधा कहते हैं, ये आपके इंडोनेशिया और भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। अगला है, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला इत्र के लिए फेमस है? तो उत्तर प्रदेश का कन्नौज जिला आपका इत्र के लिए फेमस है। नेक्स्ट है आपका, मच्छर के काटने से कौन कौन से रोग होते हैं? तो मच्छर के काटने से मलेरिया, चिकनगुनिया और डेंगू रोग होते हैं। मलेरिया मच्छर के काटने से होता है, इसकी खोज किसने की थी? तो इसकी खोज रोनाल्ड रॉस ने की थी। नेक्स्ट है, हीमोग्लोबिन तथा लौह की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? तो एनीमिया हीमोग्लोबिन और लौह की कमी से होता है। नेक्स्ट है आपका, मलेरिया की दवा कौन से पेड़ की छाल से बनाई जाती है? तो मलेरिया की दवा कुनैन सिनकोना की छाल से बनाई जाती है। गिजू भाई एक प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री थे, उन्होंने किस क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो ये है नर्सरी और प्राथमिक छात्रों की शिक्षा में इन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अगला है, चील, बाज और गिद्ध हमसे कितने गुना ज़्यादा दूरी तक देख सकते हैं? तो ये हमसे चार गुना ज़्यादा दूरी तक देख सकते हैं। नेक्स्ट है, मनुष्य की तुलना में बाघ अंधेरे में कितने गुना बेहतर देख सकते हैं? तो ये छः गुना बेहतर देख सकते हैं। नेक्स्ट है, भारत में कितने तरह के जहरीले सांप पाए जाते हैं? तो भारत में चार तरह के जहरीले सांप पाए जाते हैं। एक तो नाग, एक है करेंत, एक है आपका दुबैया, एक है आपका अफाई। ये चार तरह के जहरीले सांप भारत में पाए जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, पंछी देखते हुए अपनी गर्दन को अपनी गर्दन को ज़्यादा घुमाते हैं, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उनकी आंखों की पुतलियां घूम नहीं सकती हैं, इसीलिए पंछी देखते हुए अपनी गर्दन को ज़्यादा घुमाते हैं। कौन से महीने में पंछी घोंसला बनाकर अंडे देते हैं? तो अप्रैल के महीने में पंछी घोंसला बना करके अंडे देते हैं। नेक्स्ट है आपका, गोलकुंडा किले का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो काकतीय राजवंश के द्वारा गोलकुंडा किले का निर्माण करवाया गया था। नेक्स्ट है आपका, रेलगाड़ी का चलना किसका उदाहरण है? तो रेलगाड़ी का चलना सरल रेखीय गति का एग्जाम्पल माना जाता है। नेक्स्ट है आपका, मधुमक्खी पालन किया जाता है। तो मधुमक्खी पालन बक्से में किया जाता है, इसमें चीनी का मीठा घोल भी डालते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, मधुमक्खी के डंक में कौन सा एसिड होता है? तो मधुमक्खी के डंक में फार्मिक एसिड होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, चेराव नाच किया जाता है। तो चेराव नाच आपका मिजोरम में किया जाता है। नेक्स्ट है, एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो बछेंद्री पाल एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला थी।
नेक्स्ट है, ध्रुव तारा किस दिशा में दिखाई देता है? तो ध्रुव तारा उत्तर दिशा में दिखाई देता है। नेक्स्ट है, किसके द्वारा मटर के पौधे पर अट्ठाईस हज़ार प्रयोग किए गए थे? तो ग्रेगर जॉन मेंडल के द्वारा मटर के पौधे पर अट्ठाईस हज़ार प्रयोग किए गए थे। नेक्स्ट है आपका, असम में चावल फसल कटाई पर कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो असम में आपका बिहू त्यौहार मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्रेल लिपि कितने बिंदुओं पर आधारित होती है? तो ब्रेल लिपि आपके छः बिंदुओं पर आधारित होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, जीभ पर चार तरह की कितनी ग्रंथियां होती हैं? तो जीभ पर चार तरह की नौ सौ ग्रंथियां होती हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, हमारे पेट के अंदर का टेम्परेचर कितना रहता है? तो हमारे पेट के अंदर का जो टेम्परेचर है वो थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। नेक्स्ट है आपका, अलबरूनी नामक यात्री कहाँ से भारत आया था? तो अलबरूनी नामक यात्री भारत में उज्बेकिस्तान से आया था। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सा सागर सबसे नमकीन माना जाता है? तो मृत सागर को हम सबसे नमकीन सागर के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है आपका, उस संस्था का नाम बताइए जिसने दड़की माई के प्रयास से तालाब बनवाकर गांव में पानी की समस्या खत्म कर दी। तो तरुण भारत संघ ने पानी की समस्या खत्म कर दी थी। नेक्स्ट है, कबड्डी की टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो कबड्डी की टीम में सेवन खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट है, खो खो की टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो खो खो की टीम में नौ खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रथम बार सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन में रेलगाड़ी किन दो शहरों में चली थी? तो ये आपकी मुंबई से थाने में चली थी। नेक्स्ट है, ज़मीन से निकाला गया तेल कौन सा होता है? तो गहरे रंग का गाढ़ा एवं बदबूदार ये तेल जमीन जमीन से निकाला गया तेल होता है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, रेगिस्तानी ओक पेड़ का नाम है जिसकी जड़ें उस गहराई तक जमीन के भीतर जाती हैं जब तक कि पानी बाहर तक ना जब तक कि पानी। नेक्स्ट प्रश्न है, रेगिस्तानी ओक पेड़ का नाम जिसकी जड़ें उस गहराई तक जमीन के भीतर जाती हैं जब तक कि पानी तक ना पहुंच जाएं। इस पेड़ की जड़ों की गहराई इस पेड़ की ऊंचाई की लगभग तीस गुना होती है। यह पेड़ कहाँ पर पाया जाता है? तो ये पेड़ ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। नेक्स्ट है, नेपेंथिस पौधा हमारे देश में कहाँ पर पाया जाता है? तो नेपेंथिस पौधा हमारे देश में मेघालय में पाया जाता है। नेक्स्ट है, पुराने समय में ज्वार बाजरा की फसल प्रमुखता से उगाई जाती थी। आजकल इन फसलों की जगह किस फसल ने ले ली है? तो गेहूं और कपास ने ज्वार बाजरा की फसल की जगह ले ली है। नेक्स्ट है, फसलों में कीड़े लगने का प्रमुख कारण क्या है? तो मैगी खाद का प्रयोग करना इससे फसलों में कीड़े लगने का प्रमुख कारण माना जाता है। तो फ्रेंड्स, हम आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो, इसके सभी क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.